दोस्तों, हर बारी की तरह एक और एक्सक्लूसिव वीडियो के साथ हम आपके साथ आ चुके हैं। देखिए, ये जो इमेज है ना, अब आपको इसमें पता लग जाएगा कि tata punch जिसका वेट मैं, आप और हम सब कर रहे थे बहुत बेसब्री से, तो हम सब में उत्सुकता थी कि भाई इसका जो Base Variant है ना वो देखने के लिए मिले, है ना। और इसका जो टॉप वेरिएंट है वो तो ऑलमोस्ट सब यूट्यूबर्स ने दिखा दिया और सब व्यूअर्स ने भी देख लिया, लेकिन अब जो हम आपको ये पिक्स दिखा रहे हैं ये है इसका एक Base Variant. और आपको यहाँ पर ऑलमोस्ट तीन वेरिएंट यहाँ पे नज़र आ जाएंगे, जो कि आपका टॉप मॉडल भी नज़र आ रहा है। यहाँ पर आप जो, जो सेंटर में देख रहे हैं ये है इसका Base Variant, वो बताऊंगा कैसे। और जो इसके बिल्कुल लेफ्ट हैंड साइड में खड़ा है वो है इसका, I think ये ये जो टॉप मॉडल होगा उससे नीचे यानी कि एक्स टी वेरिएंट हो सकता है। चलिए अब आपको बता दूं कि ये Base Variant कैसे है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखिए इसकी जो नज़र, हमारी जो नज़र जा रही है वो जा रही है इसके फॉग लैंप्स पे, जो कि यहाँ पर नहीं है, लेकिन उसके साथ में खड़ी हुई लेफ्ट वाली कार में यहाँ पर Base Variant ये नहीं है क्योंकि इसमें फॉग लैंप है। तो मोस्ट प्रॉब्ली ये वाला जो मॉडल है ये आपको, ये जो होगा एक्स टी या फिर एक्स एम, ये दोनों वेरिएंट में से एक वेरिएंट हो सकता है। लेकिन ये वाला कंफर्म है कि यहाँ पर जो Base Variant होगा इसमें आपको फॉग लाइट नहीं मिलेंगी। दूसरा जो इसमें चेंज है, जैसा हमें पता है कि जो इसका टॉप वेरिएंट है उसमें आपको डुअल चैम्बर हेडलाइट्स मिल रही है, यानी कि प्रोजेक्टर एंड आपको उसमें प्रोजेक्टर प्लस हेलोजन लाइट्स मिल रही हैं। बट जो Base Variant है इसमें या फिर जो टॉप वेरिएंट से नीचे वाला वेरिएंट होगा उसमें आपको जो प्रोजेक्टर लाइट है वो नहीं मिलेंगी, सिंपली आपको इसमें एक हेलोजन लाइट्स दी जाएंगी, ये आप देख सकते हो। और Base Variant में आपको बता दूं कि जो डी आर एल लाइट्स हैं ये भी आपको हेलोजन टाइप के मिलेंगे, यानी कि जैसा कि आपने टाटा हैरियर का अगर Base Variant देखा है तो उसमें जो डी आर एल लाइट्स हैं वो एल ई डी में नहीं आती है, वो येलो कलर की हेलोजन लाइट्स होती है। तो यहाँ पर भी Base Variant में आपको कुछ वैसी ही लाइट मिलेगी। साथ में आप यहाँ पर ये भी फ़र्क देखोगे, जो इसकी जो फ्रंट ग्रिल है तो इसमें जो, जो गार्निश होती है वो जो टॉप वेरिएंट है उसमें वो क्रोम फिनिश में है, लेकिन जो इन वेरिएंट में है ये आपको ग्रे या फिर पियानो ब्लैक फिनिश में मिलने वाला है। तो ये दोनों जो फ़र्क हैं वो अब यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो दोस्तों एक तो ये वाइट कलर है जो कि बहुत लोगों का फेवरेट होगा और यहाँ पर सब इंतज़ार कर रहे थे कि वाइट कलर की गाड़ी प्लस आपको इसमें, जो उसका Base Variant है या फिर टॉप मॉडल के नीचे वाले जो वेरिएंट्स हैं ये दिखाया जाए। तो देखिए जो साइड सब आप इस गाड़ी को देख रहे हैं ये भी, यहाँ पर ये अलॉय व्हील नहीं, आपको बता दूं यहाँ पर ये व्हील कवर है जो कि ग्लॉसी ब्लैक में है। तो मोस्ट प्रॉब्ली ये भी आपका एक्स एम या फिर एक्स टी वेरिएंट ही होगा, लेकिन ये आपको Base Variant में नहीं मिलेगा। Base Variant में I think आपको कोई व्हील कवर नहीं मिलेंगे, और अगर टाटा दे देती है तो फिर बात ही क्या है, है ना। और हम उम्मीद भी यही करेंगे कि भाई टाटा यहाँ पर Base Variant में भी निराश ना करे और एक व्हील कवर तो ज़रूर दे दे। बाकी आपको क्या लगता है टाटा देगी नहीं देगी, आप ये प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। आपको क्या लगता है कि मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए, है ना। तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए और ये भी हमें बताइए कि आपको ये वाइट कलर कैसा लग रहा है।
और आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, प्लस अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार वो भी कर दीजिए, क्योंकि हमारा चैनल अभी छोटा है यार, बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर्स नहीं है, लेकिन आप लोग प्यार करोगे, सब उसको सपोर्ट करोगे तो बिल्कुल हो सकता है। तो खैर ये वीडियो आप देखिए, आपको कैसी लग रही है आप बताओ, अपने राय आप ज़रूर बताओ कि आप इसके Base Variant पे जाना चाहेंगे कि नहीं। चलिए अब एक बात और निकल ही गई है तो यहाँ पर वो भी शेयर कर लेते हैं। भाई बहुत लोग डिमांड कर रहे हैं कि इसमें डार्क एडिशन आएगा कि नहीं आएगा और इसमें सीएनजी वेरिएंट आएगा या नहीं आएगा। तो आपको बता दूं कि ये सब लॉन्च के बाद, यानी कि चार तारीख को इसका जो लॉन्च है तो उसके बाद ही पता चलेगा कि इसमें सीएनजी वेरिएंट आएगा या नहीं आएगा। और इसमें डार्क एडिशन जो है आएगा तो ज़रूर, देखिए डार्क एडिशन ज़रूर आएगा, लेकिन टाटा की ये स्पेशलिटी रही है कि टाटा एकदम से इसका डार्क एडिशन नहीं देता है। जब गाड़ी अच्छी खासी मार्केट पकड़ लेती है उसके बाद वो एक धमाका करती है डार्क एडिशन के रूप में। तो यहाँ पर हमें फिर से यही उम्मीद है कि जब पंच लॉन्च हो जाएगी, ऑन रोड आ जाएगी, उसके कुछ टाइम के बाद ही इसका डार्क एडिशन भी देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही ठीक है, पेट्रोल की कीमतों में, डीजल की कीमतों में बहुत ज़्यादा जो आग लगती जा रही है, यानी कि बहुत ज़्यादा ही रेट बढ़ चुके हैं, तो लोगों की डिमांड है कि भाई सीएनजी गाड़ी आनी चाहिए तो लोगों को बहुत पसंद आएगी। और ये बात है भी, अगर सीएनजी मॉडल इसमें आ जाता है, सीएनजी टाटा इसमें दे देती है, कंपनी फिटेड दे देती है, तो अब तो भाई बात ही क्या है, सोने पे सुहागा होने वाली बात है, है ना। तो यहाँ पर देखा जाएगा कि डार्क एडिशन कितने दिनों के बाद लॉन्च होता है, या फिर इसमें सीएनजी का ऑप्शन टाटा आगे देती है नहीं देती है। बट अभी इसको हम पहले लॉन्च हो जाने देते हैं, कुछ दिनों का वेट और कर लीजिए। जब इतने टाइम तक हमने वेट किया है तो चार तारीख तो बस अब आ ही गई है। तो बने रहिए हमारे साथ चैनल पे, सारी अपडेट हम आपको देते रहेंगे।
और गाइज़ अगर आपके पास भी tata punch से रिलेटेड कोई वीडियो, कोई फ़ोटोज़, कुछ भी पड़ा हो, कोई भी इंफॉर्मेशन हो, तो आप वो हमसे शेयर भी कर सकते हैं। आप या तो डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं या फिर आप हमें email कर सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, और या फिर आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, जो कि मैं WhatsApp नंबर अपना डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वो शेयर कर सकते हैं और हम और भी लोगों तक इस सारी इन्फॉर्मेशन को आपके थ्रू पहुंचाएंगे। अच्छा एक बात और, यहाँ पर ना हमारे बहुत सारे प्यारे प्यारे जो व्यूअर्स हैं आ, वो डिमांड कर रहे हैं कि भाई इसका प्राइस बताया जाए। देखिए वैसे तो प्राइस का ऑलमोस्ट खुलासा हो चुका है, लेकिन वो बोलते हैं ना कि जब तक एक कंफर्म ठप्पा ना लग जाए, स्टैंप ना लग जाए, तब तक हम थोड़ा सा उस पर कच्चा पक्का ही रहते हैं। तो यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड प्राइस रेंज है वो है इसका फोर लाख नाइन्टी नाइन थाउजेंड, यानी कि लगभग पाँच लाख रुपए से इसका Base Variant जो है वो स्टार्ट हो सकता है। लेकिन देखिए ये अंदर की लीक्स ज़रूर हैं, लेकिन मैं फिर भी एक बार अपने सारे व्यूअर्स को बोलूँगा कि कोई बात नहीं यार, इतना वेट किया है तो अब चार तारीख का वेट कर लीजिए। चार तारीख को ग्यारह बजे टाटा इसको ऑन मीडिया इसको लॉन्च करने वाला है। सारी इन्फॉर्मेशन उस दिन निकल के आ जाएंगी। अब हमारे बहुत सारे प्यारे प्यारे जो भाई हैं वो ये पूछते हैं कि डायमेंशंस क्या हैं, तो देखिए डायमेंशंस अभी तो हम आपको बता सकते हैं, बट मैं ये चाहता हूँ कि कुछ इन्फॉर्मेशन जो कंफर्म निकले, जो डायरेक्ट कंपनी से निकले, अगर वो ही आपको दी जाए तो ही ज़्यादा बेटर है। क्योंकि अभी आपको पता है कि हर चैनल पे आपको आ, मिल जाएंगे वीडियोस, लेकिन मैं आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन देना नहीं चाहता कि मैं आपको अभी कुछ भी बोल दूं कि सिर्फ हमें एक वीडियो बनानी है इसलिए नहीं, ऐसा नहीं है। मैं खुद वेट कर रहा हूँ इस चीज़ का कि इसकी जो लीक्स हैं या फिर जो कंफर्म न्यूज़ है वो कंपनी की तरफ से निकले और आप तक ये पूरी डिटेल जो है वो बिल्कुल सही जाए कि इसके टॉप मॉडल में तो जैसा मैं पता है कि 16 इंच के अलॉय व्हील्स आपको मिल रहे हैं, लेकिन इसके जो नीचे वाले वेरिएंट्स होंगे उसमें 15 इंचेस के व्हील मिलेंगे या फिर 16 इंचेस के स्टील व्हील मिलेंगे, क्या मिलेगा ये सब कुछ हम अभी इसीलिए हम रुके हुए हैं कि कंपनी ही जब इसको लॉन्च करे तब इसके बारे में सारी डिटेल्स आपको दे दे। और अगर आपके मन में भी Tata PUNCH से रिलेटेड या ऐसे किसी भी वेरिएंट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप वो हमसे पूछ सकते हैं। वैसे देखिए हमने इसके जो कुछ कंफर्म लीक्स हैं, जो कंफर्म लीक्स हैं वो आपको बता चुके हैं। लाइक इसका जो बूट स्पेस है वो 366 लीटर का है। यहाँ पर अभी भी बहुत सारे लोगों को ना यकीन नहीं हो रहा कि 366 लीटर का बूट स्पेस कैसे मिल सकता है, बट आपको बता दें कि ये कंफर्म है, ये न्यूज़ है कि आपको इसमें कंफर्म इतना स्पेस मिल जाएगा। दूसरी बात रही इसके जो, जो लेग रूम है वो पीछे वाली सीट पे कैसा है, तो आपको बता दूं कि जो पीछे वाला जो सीट है, रियर सीट्स है, वहाँ पर भी आपको अच्छा खासा लेग रूम मिल जाएगा और आप सीधे सीधा कंपेयर कर सकते हो इसको स्विफ्ट के आसपास ही आपको ये मिलने वाला है। उससे उसके बराबर ही होगा या तो उसके एक पॉइंट ऊपर ही होगा, लेकिन उससे नीचे नहीं होगा। तो स्विफ्ट से आप इसकी टक्कर समझ सकते हो। वैसे तो हम ऑल्ट्रोस से भी इस गाड़ी को तोड़ रहे हैं और ऑल्ट्रोस को ही अपनी ही अपनी ही कंपनी की गाड़ी को ये टक्कर भी देने वाली है। अब यही क्वेश्चन होगा आगे भी कि लोग अब एक एसयूवी जैसी गाड़ी में जो दिखने वाली जो गाड़ी है, माइक्रो एसयूवी इसको लोग बोल रहे हैं, उसकी तरफ जाते हैं या फिर एक जो ऑल्ट्रोस है जिसका नाम मार्केट में नाम है उसकी तरफ जाते हैं। साथ ही कुछ लोगों को ना इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है कुछ लोगों को ठीक लग रहा है, कुछ लोगों को कम लग रहा है, बट वो देखिए अपनी पर्सनल चॉइस हो सकती है। यहाँ पर आपको जो इसके जो ग्राउंड क्लियरेंस है Tata PUNCH की वो मिलने वाली है 187 mm, तो आपको लगभग लगभग 190 mm के आसपास आपको मिल रहा है। तो आपको बता दूं कि इंडियन रोड कंडीशन के अकॉर्डिंग 190 या फिर 187 mm कम नहीं है, ठीक ठाक है। आप आप ठीक ठाक ऊबड़ खाबड़ रास्तों से अपनी गाड़ी को निकाल सकते हो। आप देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, हर गाड़ी हर सेगमेंट के अकॉर्डिंग बनी होती है।
जिस सेगमेंट की गाड़ी है, जिस बजट रेंज की गाड़ी होती है, उससे हम उतना ही एक्सपेक्ट करें, ठीक है। अब अगर आप ये सोचेंगे कि भाई इसको ऑफ रोडिंग पे भगाया जाए तो देखिए वो तो चीज़ें पॉसिबल नहीं होती है ना। तो बजट कम है इस गाड़ी का, तो कम फीचर्स के साथ ही आएगी, या फिर आप इसको, मैं ऐसा बोलूँ कि आप बड़ी एसयूवी के साथ इसको हैरियर सफारी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते हो, सीधी सी बात है। तो जब कम रेंज की गाड़ी है तो उसमें आपको कुछ चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ तो देखिए कहीं ना कहीं आपको और हमें करना ही पड़ता है। और बहुत सारे लोग इसमें पूछ रहे हैं कि इसमें जो टरेन मोड्स हैं वो है कि नहीं है। आपको बता दिया था हमने वीडियो में कि आपको इसमें इको एंड सिटी मोड मिलने वाला है, लेकिन इसके अलावा कोई दूसरा मोड आएगा नहीं आएगा, आपको बता दूं कि ऐसा कोई मोड की इन्फॉर्मेशन हमारे तक तो अभी तक तो नहीं है कि आपको इसमें स्पोर्ट्स मोड मिलेगा, ठीक है। और ये आपको जैसा हमने आपको बताया था कि 86 पी एस की पावर जनरेट करके देगा, साथ ही आपको ये 113 एन एम टॉर्क जनरेट करके देगा। और इसमें एक ही इंजन ऑप्शन अभी तक जो आ रहा है वो है 1.2 litre naturally aspirated 3 cylinder petrol engine. इसके अलावा अभी कोई, कोई दूसरा इंजन ऑप्शन नहीं आया, कोई सीएनजी ऑप्शन नहीं आया, कोई डीजल ऑप्शन नहीं आया, कोई टर्बो ऑप्शन नहीं आया। लेकिन इन फ्यूचर हो सकता है कि इसमें आपको टर्बो इंजन मिल जाए, तो ये एक और अच्छी बात होगी, सोने पे सुहागा होगा। तो देखिए अभी बहुत सारी चीज़ों का ना राज खुलना, पत्ते खुलना बाकी है, बट ये धीरे धीरे ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कवर हो ही चुकी हैं। और अब गाड़ी की ऑफिशियली जब इसका लॉन्च हो जाएगा तो सारी डिटेल निकल के सामने आ जाएंगी। बाकी आप हमें अपने विचार जो हैं प्लीज़ एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, आप अपने जो भी आपके मन में जो चल रहा हो tata punch को लेकर के, आप वो हमसे ज़रूर शेयर करें। वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको पसंद आता है तो, और पसंद नहीं आता है तो आप डिसलाइक कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारा चैनल भाई बहुत छोटा है, है ना। तो आप लोगों के सपोर्ट, अभी तक आप लोगों ने इतना प्यार किया है तो और प्यार की उम्मीद हम आप ही लोगों से करेंगे, क्योंकि आप सब हमारे चैनल को बहुत प्यार करते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया हो तो।